Hello guys, welcome back to chemistry 27। बच्चों, अभी मैंने आपको ऑप्टिकल प्रॉपर्टी जो है कोलाइडल पार्टिकल्स की बताई थी। अब मैं उसका जो है कोलाइडल पार्टिकल्स का एक दूसरा फिनोमिनन आपके साथ आज शेयर करने वाली हूँ, जिसका नाम है Brownian motion, जो कि एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मोशन है कोलाइडल पार्टिकल्स का, जिसका अपने आप में काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन भी है। तो Brownian motion होता ये है कि अगर आप इसकी डेफिनेशन देखेंगे तो इसकी डेफिनेशन में लिखा होता है Brownian motion is a random motion of particle as a result of collision which with surrounding gaseous molecules. तो यहाँ पर डेफिनेशन जो है वो पूरा क्लियरली इसको बता रही है कि जो Brownian motion होता है वो पार्टिकल्स का कोलिजन आपस में जो पार्टिकल्स करते हैं, यानी कि पार्टिकल्स कब कोलाइड करेंगे, जब वो मूव करेंगे, तो मूव करने से वो कंटिन्यू कोलाइड्स करते रहते हैं, कोलिजन होता रहता है उनमें, यानी कि आपस में टकराते रहते हैं। तो एक्चुअली होता ये है कि ये जो diffusion forces is the movement of a group of particle, यानी कि जो डिफ्यूजन फोर्सेस है वो क्या होता है भाई, उसको अगर आपको समझना है तो उसमें यहाँ पे देखिए मेंशन है diffusion forces is the movement of a group of particle, यानी कि ये ग्रुप ऑफ पार्टिकल है जो इंड्यूस करते हैं कंसंट्रेशन ग्रेड, मतलब, अ, बाई कंसंट्रेशन ग्रेडियंट्स के ज़रिए से। और ये क्या करते हैं कि एक तरह से एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल को हिट करते हुए जनरेट करता है इस तरह का मोशन। और ये जो मोशन है इसकी, अ, स्पेशलिटी ये है कि this movement is always flows from area of high concentration to area of low concentration. ये हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ, ये लो कंसंट्रेशन की तरफ हमेशा फ्लो करता है। ठीक है, अब हम इसकी डिटेल पढ़ते हैं और इसको एक diagram के ज़रिए से समझने की कोशिश करते हैं और ये जानते हैं कि जो Brownian motion है वो सबसे पहले कहाँ देखा गया, कैसे पता चला कि ये Brownian motion है और इसका नाम ब्राउनियन क्यों पड़ा। तो let's get started and check it this out. तो बच्चों, यहाँ पे आप देख रहे हैं Brownian movement के बारे में सबसे पहले बताया गया है कि जो Brownian movement है वो रॉबर्ट ब्राउन एक बॉटनिस्ट थे जिन्होंने 1827 में सबसे पहले मर्तबा इसको ऑब्जर्व किया था। और ऑब्जर्व कैसे किया था कि जो पॉलन ग्रेन्स हैं वो सस्पेंडेड थी वाटर के अंदर, लेकिन वो सेटल डाउन नहीं हो रही थी, वो मुस्तकिल मूव कर रही थी कंटिन्यूसली और रैंडमली सारे डायरेक्शन में। फिर उसके बाद लेटर ऑन ये पता चला कि ये कोलाइडल पार्टिकल्स हैं जो आपस में रैंडम एंड जिगजैग मोशन करते हैं। This is the keyword, zigzag motion. Zigzag motion of colloidal particle is called Brownian movement. और ये जो मॉलिक्यूल हैं जो डिस्पर्शन मीडियम के, ये कंटिन्यूसली कोलाइड करते रहते हैं पार्टिकल्स डिस्पर्स फेज में, ठीक है, डिस्पर्स फेज के पार्टिकल्स के साथ। अगर आप इसको पूछेंगे डिस्पर्शन मीडियम के मॉलिक्यूल्स कंटिन्यूसली कोलाइड करते रहते हैं डिस्पर्स फेज के पार्टिकल्स के साथ, और ये सबसे पहली मर्तबा बताया गया था वेर्नर इन 1863।
That impacts of dispersion medium particles are unequal, that causing zigzag motion of the dispersed phase particle. तो ये रीज़न होता है जिसकी वजह से वो सेटल डाउन नहीं होते हैं। The Brownian movement explain the force of gravity. Gravitational force को भी एक्सप्लेन करते हैं जो कि इनके ऊपर एक्ट कर रहा है कोलाइडल पार्टिकल्स के ऊपर। This helps in providing stability of colloidal sol by not allowing them to settle down, यानी कि वो एक स्टेबिलिटी, यानी कि जो वो कर रहा है उसमें वो उसको स्टेबल कर देता है और वो उसको सेटल डाउन नहीं होने देता है। तो इस तरह से ये जो मैंने आपको चार पॉइंट्स बताए हैं, आप डेफिनेशन में इसको लिख सकते हैं और इसको किसी को भी एक्सप्लेन कर सकते हैं कि Brownian movement होता क्या है। अब चलिए, एक खूबसूरत सा diagram है जिसमें मोशन के थ्रू मतलब वहाँ पे समझाने की कोशिश की गई है पॉइंट आउट करके, तो एक बार उसको देख लेते हैं तो हमारा कॉन्सेप्ट और क्लियर हो जाएगा।
तो बच्चों की जैसा कि आप इस diagram में देख रहे हैं जिसमें Brownian motion एक diagram की हेल्प से समझाया गया है, इसके अंदर रिस्पेक्टिव जो आपके मॉलिक्यूल्स हैं वो आपस में कोलाइड कर रहे हैं और कोलिजन को एक से दूसरे में ट्रांसफ़र कर रहे हैं। One two three four five six seven eight nine. आप ये जब पूरा क्लियरली देखेंगे तो देखेंगे कि हिट कर रहा है एक मॉलिक्यूल दूसरे मॉलिक्यूल को, और हिट करने के बाद क्या कर रहा है, कोली कोलिजन क्रिएट कर रहा है। कोलिजन क्रिएट होने के बाद वाइब्रेशन क्रिएट होगा और वो वाइब्रेशन मोशन कॉज करता है और ये पास करता है एक से दूसरे की तरफ और क्रिएट करता है वाइब्रेशन को। जो कि इसमें diagram में हल्का सा वाइब्रेशन जो है वाइट जो मॉलिक्यूल्स हैं उनके चारों तरफ दिखाया गया है। आप गौर से देखेंगे तो सर्कुलर मोशन करके इसमें मेंशन किया हुआ है। Circular motion in the sense कि एक सर्कल बना हुआ है, सर्कल में अच्छी तरह से इसमें वाइब्रेट कर रहा है। It is not exactly a circular motion but you can see a motion in a circular path, ठीक है, चारों तरफ इसके बन रहा है और ये कोलिजन से क्रिएट हो रहा है वाइब्रेशन। ये वाइब्रेशन की वजह से सारी चीज़ें हो रही हैं और ये वाइब्रेशन कॉज करता है Brownian motion को। तो ये diagram से भी बिल्कुल क्लियर है, मेंशन है कि ये मॉलिक्यूल्स एक दूसरे को हिट करते हैं और हिट करने के बाद वाइब्रेट होते हैं, वाइब्रेट होने के बाद वो मोशन जो फॉर्म करते हैं उस तरह के मोशन को हम Brownian motion कहते हैं। होप सो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो और इस वीडियो से आपको आप इस Brownian motion का पूरा कंप्लीट एक्सप्लेनेशन मिल गया हो। अगर किसी का कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है या कोई भी स्पेसिफिक टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो you can comment and you can write in comment box और मुझे आप ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching, see you in next video. Till the time इसको लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। आपके लिए जो भी चीज़ें नीडेड हैं और जितना भी कंटेंट चाहिए होगा एक अच्छे आंसर मार्क्स के लिए, वो इस वीडियो में पूरा फुल्ली डिस्क्राइब्ड है। आप diagram बना के भी और जो है इससे इजीली जो है डिफरेंट कलर से लेकर लिख कर आप आराम से इसमें अपना आंसर लिख सकते हैं और बखूबी आपको क्या कहते हैं इसमें मार्क्स अच्छे मिल जाएंगे। तो होप सो कि ये वीडियो हेल्पफुल रही हो। Thanks for watching, keep sharing and like my channel, subscribe my channel. Thank you.